Hello Dosto, Namskar। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra education और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, अभी तक neet 2020 के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन आ चुकी है। वैसे अलग अलग वीडियो बनाकर मैंने आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया है, मगर अभी भी काफ़ी स्टूडेंट को डाउट है। तो इस वीडियो में आपके अभी तक neet 2020 के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन मैं आपको बता दूंगा, ताकि आपको किसी भी प्रकार का डाउट नहीं रहेगा। इस वीडियो में मैंने सभी वीडियो को कंसोलिडेट करके डाल दिया है, ताकि अगर किसी स्टूडेंट ने कोई वीडियो नहीं देखा है, मिस हो गया है, तो उसको neet 2020 के रिगार्डिंग कोई डाउट ना हो। तो ज़्यादातर स्टूडेंट का अभी डाउट ये है कि क्या एम्स व जिपमर में एडमिशन नीट के थ्रू ही होगा या फिर एम्स व जिपमर की exam होगी। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ministry of health and family welfare ने जो एम्स के लेटर का रिप्लाई दिया था, उसके अनुसार 2020 एम्स व जिपमर की exam कंडक्ट नहीं होगी, इसमें एडमिशन neet 2020 से ही होगा। दूसरी बात हम ये देखें कि अभी तक प्रीवियस ईयरों में एम्स व जिपमर के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाते थे, जैसे एम्स का बेसिक रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाता था, जिपमर का भी प्रोग्राम यूजी exam के लिए अक्टूबर में ही डाल दिया जाता था। तो अभी तक ऐसा कुछ नहीं डाला है, तो हम ये मानते हैं कि इस बार एम्स व जिपमर का exam नहीं होगा, neet 2020 के स्कोर पर ही इसमें एडमिशन होगा। अभी काफ़ी स्टूडेंट इस चिंता में है कि एम्स व जिपमर के exam नहीं होने से उनको काफ़ी बड़ा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि अगर नीट का पेपर अच्छा नहीं गया तो कम से कम एम्स व जिपमर में एडमिशन तो हो जाएगा। हाँ, ये बात तो मैं मानता हूँ, मगर अभी आपको मालूम चल गया है तो नीट की exam में अभी टाइम है, आप नीट को ही बेस्ट दें। आप नेगेटिव नहीं सोचें कि नीट का exam अच्छा नहीं जाएगा। नुकसान तो तब होता जब नीट का exam अच्छा नहीं जाता और उसके बाद आपको पता चलता कि एम्स व जिपमर कैंसिल हो चुका है, उनमें नीट के थ्रू ही exam होगा। अभी तो आपके पास टाइम है नीट में बेस्ट करने के लिए, आप कर सकते हैं, नीट को बेस्ट कर सकते हैं। तो ये आपने बिल्कुल भी नहीं सोचना है। अगर नीट से ही इनमें सिलेक्शन होता है तो आपने नीट की ही अच्छी तैयारी करनी है। अभी काफ़ी स्टूडेंट को यह डाउट भी है कि क्या जेईई मेन की तरह नीट की exam भी ऑनलाइन मोड पर होगी। तो एनटीए डायरेक्टर ने कुछ दिन पहले इंटरव्यू दिया था, जिसमें यह क्लियर हो चुका है कि नीट ऑफलाइन मोड में होगी और 3 मई को होगी, यानी पेन एंड पेपर मोड पर ही ये exam होगी।
अभी काफ़ी स्टूडेंट का यह डाउट है कि क्या neet 2020 के exam pattern व syllabus में चेंज होगा क्या। तो कुछ दिन पहले जब एनटीए डायरेक्टर ने इंटरव्यू दिया था उसमें क्लियर कर दिया है कि neet 2020 के syllabus और exam pattern में कोई चेंजिंग नहीं होगी, वो सेम नीट 2019 की तरह ही होगा। अभी काफ़ी स्टूडेंट को क्वेश्चन पेपर के डिफिकल्टी लेवल पर कंफ्यूजन है। तो दोस्तों एम्स और जिपमर ऐड हो जाने से neet 2020 का क्वेश्चन पेपर थोड़ा सा क्वेश्चन पेपर का लेवल हाई रहेगा नीट 2019 की बजाय। तो ये जानकारी थी neet 2020 के बारे में। अभी तक सब कुछ क्लियर हो चुका है। neet 2020 में कोई चेंजिंग नहीं है, पेपर 2019 की तरह ही होगा। बस एम्स व जिपमर में एडमिशन neet 2020 से होगा। आप तो बस तैयारी करो, ये ठान लो कि neet 2020 की exam देकर मैंने अच्छी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना है। दोस्तों इंसान चाहे तो क्या कुछ नहीं कर सकता, आप भी कर सकते हैं अगर आप में कुछ कर गुजरने का जज्बा है तो। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद।